शिव समा रहे मुझमें और मैं शून्य हो रहा हूँ। जय बोले दोस्तों, भोलेनाथ सबके साथ। तो गुरु भाई के 440 वोल्ट करंट अफेयर इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों।
तो दोस्तों, आज दिनांक 20 मई 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं गुरु भाई के जानदार ज़बरदस्त जिंदाबाद लाजवाब 20 मई 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में 18 मई को वर्ल्ड एड्स वैक्सीन डे के रूप में मनाया गया। इस दिन को वर्ल्ड एड्स वैक्सीन डे या फिर एचआईवी वैक्सीन अवेयरनेस डे के रूप में मनाया जाता है। तो एड्स का फुल फॉर्म क्या होता है दोस्तों? तो एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम के बारे में जानकारी एवं जागरूकता फैलाने के लिए हर साल 18 मई को वर्ल्ड एड्स वैक्सीन डे के रूप में मनाया जाता है। और दोस्तों एचआईवी वैक्सीन अवेयरनेस डे के रूप में भी जाना जाता है यह दिवस। तो दोस्तों एचआईवी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस और उसके वैक्सीनेशन के बारे में जानकारी एवं जागरूकता फैलाने के लिए हर साल 18 मई को वर्ल्ड एड्स वैक्सीन डे या फिर एचआईवी वैक्सीन अवेयरनेस डे के रूप रूप में हर साल 18 मई को मनाते हैं दोस्तों। और दोस्तों, रेड रिबन यह एड्स अवेयरनेस मनाने का अंतर्राष्ट्रीय प्रतीक है। यह एचआईवी से पीड़ित और उससे मरने वालों की याद में पहना जाता है। तो दोस्तों, आपने कभी क्रिकेट में देखा होगा कि क्रिकेटर लोग अपनी छाती पे रेड रिबन लगाते हैं, उसका मतलब क्या होता है? तो एड्स अवेयरनेस मनाने का अंतर्राष्ट्रीय प्रतीक है दोस्तों वह रेड रिबन। तो दोस्तों 18 मई 1997 को Morgan State University Maryland US में यूएस के पूर्व राष्ट्रपति बिल क्लिंटन के भाषण की वजह से हर साल 18 मई को वर्ल्ड एड्स वैक्सीन डे या फिर एचआईवी वैक्सीन अवेयरनेस डे के रूप में मनाए जाने की घोषणा की थी। और 18 मई 1998 को पहली बार वर्ल्ड एड वैक्सीन डे के रूप में मनाया गया दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में 18 मई को वर्ल्ड एड्स वैक्सीन डे के रूप में मनाया गया है दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो हाल ही में दिल्ली के उपराज्यपाल यानी कि लेफ्टिनेंट गवर्नर अनिल बैजाल जी ने इस्तीफा दे दिया। तो दोस्तों, व्यक्तिगत कारणों का हवाला देते हुए दिल्ली के उपराज्यपाल अनिल बैजल जी ने इस्तीफा दे दिया। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी को अपना इस्तीफा सौंप दिया दिल्ली के उपराज्यपाल अनिल बैजाल जी ने। और दोस्तों, अनिल बैजाल की नियुक्ति कब हुई थी एज अ दिल्ली के एलजी यानी कि लेफ्टिनेंट गवर्नर? तो नजीब गंज नजीब जंग जी के अचानक 2016 में इस्तीफे के बाद अनिल बैजल जी को दिल्ली के नए लेफ्टिनेंट गवर्नर के रूप में चुने गए थे। और अनिल बैजल जी ने अटल जी के समय डीडीए के उपाध्यक्ष और केंद्रीय गृह सचिव के रूप में भी कार्य किया था। तो 1969 बैच AGMUT कैडर यानी कि Arunachal Pradesh, Goa, Mizoram and union territory cadre अनिल बैजल जी, जो कि अभी तक दिल्ली के उपराज्यपाल लेफ्टिनेंट गवर्नर थे, उन्होंने अभी इस्तीफा दे दिया और वह प्रसार भारती और इंडियन एयरलाइंस के अध्यक्ष भी रह चुके हैं दोस्तों अनिल बैजल जी। तो दोस्तों हाल ही में दिल्ली के उपराज्यपाल अनिल बैजल जी ने इस्तीफा दे दिया और दिल्ली के मुख्यमंत्री कौन है दोस्तों? अरविंद केजरीवाल। तो दोस्तों हाल ही में दिल्ली के उपराज्यपाल लेफ्टिनेंट गवर्नर के रूप में अनिल बैजल जी ने इस्तीफा दे दिया। अभी देखना होगा कि दिल्ली के नए उपराज्यपाल कौन चुने जाते हैं। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में रॉयल एनफील्ड के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के रूप में यानी कि सीईओ के रूप में बी गोविंदराजन जी को नियुक्त किया गया। तो रॉयल एनफील्ड की पेरेंट कंपनी आयशर मोटर्स ने रॉयल एनफील्ड के सीईओ के रूप में बी गोविंदराजन जी को नियुक्त किया गया। तो आयशर मोटर्स ने बी रंगराजन जी को whole time director of the board of Eicher Motors Limited के रूप में भी नियुक्त किया गया है दोस्तों। और अगस्त 2021 से गोविंद राजन जी रॉयल एनफील्ड के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर भी रह चुके हैं और 2013 से रॉयल एनफील्ड के चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर भी रह चुके हैं दोस्तों बी गोविंद राजन। और गोविंद राजन जी ने हिमालयन कॉन्टिनेंटल जी टी सिक्स फिफ्टी और इंटरसेप्टर 650 इन गाड़ियों की डिज़ाइन डेवलपमेंट और सेल्स में भी महत्वपूर्ण भूमिकाएँ निभाई है दोस्तों बी रंगराजन जी ने, बी गोविंद राजन जी ने। और दोस्तों हाल ही में आई जे प्लेटफॉर्म बेस्ड मिटियोर और क्लासिक 350 मॉडल के डेवलपमेंट में भी उन्होंने महत्वपूर्ण भूमिकाएँ निभाई है दोस्तों। और आयशर मोटर्स में काम करते हुए उनको तेईस साल हो चुके हैं दोस्तों। इसी की बदौलत अभी रॉयल एनफील्ड ने जो कि आयशर मोटर्स की पेरेंट, जो कि आयशर मोटर्स पेरेंट कंपनी है रॉयल एनफील्ड की, अभी इसके सीईओ के रूप में बी गोविंद राजन जी को नियुक्त किया गया है दोस्तों। बात अभी रॉयल एनफील्ड कंपनी की है। तो दोस्तों इसका हेडक्वार्टर चेन्नई में है, जिसकी स्थापना 1955 में हुई थी, जिसकी पेरेंट कंपनी आयशर मोटर है। अभी सीईओ के रूप में बी गोविंद राजन जी को नियुक्त किया गया है दोस्तों। और दोस्तों हाल ही में गोपाल विट्ठल जी को एयरटेल के एमडी सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया था। टीवीएस मोटर्स कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर के रूप में हाल ही में सुदर्शन वेणु जी को नियुक्त किया गया था। और दोस्तों एस एन सुब्रमण्यम जी को एल एन टी के एम डी सी ओ के रूप में नियुक्त किया गया था। तो दोस्तों हाल ही में रॉयल एनफील्ड के सीईओ के रूप में बी गोविंद राजन जी को नियुक्त किया गया है। दोस्तों नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में रामगढ़ विश्वधारी अभयारण्य को यानी कि रामगढ़ विश्वधारी नेशनल पार्क को भारत के बावनवें टाइगर रिजर्व के रूप में मान्यता दी गई। तो दोस्तों हमारे पर्यावरण एवं वन और क्लाइमेट चेंज मंत्री भूपेंद्र यादव जी ने रामगढ़ विश्वधारी अभयारण्य को भारत के बावनवें टाइगर रिजर्व के रूप में मान्यता दे दी। तो राजस्थान में स्थित रामगढ़ विश्वधारी अभयारण्य भारत का बावनवा टाइगर रिजर्व बना। तो राजस्थान का चौथा और भारत का बावनवा टाइगर रिजर्व बना रामगढ़ विश्वधारी अभयारण्य। तो दोस्तों बायोडाइवर्सिटी के कंजर्वेशन के लिए रामगढ़ विश्वधारी अभयारण्य को भारत के बावनवे टाइगर रिजर्व के रूप में मान्यता दे दी। और दोस्तों, इस क्षेत्र में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए और इस क्षेत्र का विकास के लिए रामगढ़ विश्वधारी अभयारण्य को बावनवे टाइगर रिजर्व के रूप में मान्यता दे दी। तो दोस्तों, the national tiger conservation authority ने रामगढ़ विश्वधारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और उससे जुड़े एरिया को टाइगर रिजर्व बनाने की मंजूरी दे दी गई थी दोस्तों हाल ही में। और रामगढ़ विश्वधारी अभयारण्य में Indian wolf, leopard, striped hyena, bear golden bear, golden jackal, chinkara, nilgai और लोमड़ी जैसे कई जंगली जानवर मौजूद है दोस्तों इस राजस्थान के रामगढ़ विश्वधारी अभयारण्य में। और दोस्तों, हाल ही में जारी states of tigers in India की रिपोर्ट के अनुसार पूरे भारतवर्ष में 20 राज्यों में दो हज़ार नौ सौ, दो हज़ार नौ सौ सड़सठ यानी कि two thousand nine hundred and sixty seven tigers मौजूद है। और दोस्तों, राजस्थान का यह चौथा टाइगर रिजर्व है। उसके पहले तीन टाइगर रिजर्व कौन थे? तो दोस्तों, राजस्थान के अन्य तीन टाइगर रिजर्व कौन कौन से हैं? तो सवाई माधव, सवाई माधवपुर में स्थित रणथंभौर टाइगर रिजर्व, अलवर में स्थित सरिस्का टाइगर रिजर्व और कोटा में स्थित मुकुंदरा हिल्स टाइगर रिजर्व। और अभी चौथा राजस्थान का टाइगर रिजर्व बन गया रामगढ़ विश्वधारी अभयारण्य। तो दोस्तों, हाल ही में रामगढ़ विश्वधारी अभयारण्य को बावनवे टाइगर रिजर्व के रूप में मान्यता दी गई है। दोस्तों, नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भारत के पहले 5G test band का लॉन्च किया, अनावरण किया। तो स्टार्टअप्स और बिजनेसमैन लोगों को स्वदेशी तकनीकी से अब 5G का इस्तेमाल कर सकेंगे और विदेशी सुविधाओं पर निर्भरता कम करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भारत के पहले 5G test band का अनावरण किया, लॉन्च किया। तो दोस्तों, यह 5G test band 220 crore रुपए की लागत से बनाया गया है और telecom regulatory authority of India की सिल्वर जुबली के उपलक्ष्य में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भारत के पहले 5G test band का अनावरण किया, लॉन्च किया दोस्तों। तो दोस्तों, 5G test band यह आईआईटी मद्रास के नेतृत्व, नेतृत्व में लीडरशिप में आठ अन्य इंस्टीट्यूशन के बीच में एक सहयोग परियोजना के रूप में बनाया गया है। और दोस्तों, यह परियोजना यानी कि 5G test band Bharat में क्यों लॉन्च किया गया? तो यूनाइटेड नेशन में कोई 5G test band नहीं था, तो बिजनेसमैन एंटरप्रेन्योर्स को 5G network स्थापित करने के लिए विदेश में जाना पड़ता था। इसीलिए पीएम मोदी जी ने भारत के पहले 5G test band को लॉन्च किया। तो दोस्तों, इस आईआईटी मद्रास के नेतृत्व में आठ इंस्टीट्यूशन अलग कौन-कौन से हैं? तो दोस्तों, इन आठ इंस्टीट्यूशंस में आईआईटी दिल्ली है, IIT Hyderabad, IIT Bombay, IIT Kanpur, IISc Bengaluru, society for applied microwave electronics engineering and research और centre of excellence in wireless technology. इन संस्थानों को भी इस 5G test band project में शामिल किया गया है दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भारत के पहले 5G test band का अनावरण किया गया है दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में अडानी ग्रुप ने अंबुजा सीमेंट्स और एसीसी को खरीदने की मंशा जारी की है। तो स्विस मल्टीनेशनल कंपनी होलसिम की भारतीय कंपनी अंबुजा सीमेंट और अंबुजा सीमेंट की सहायक कंपनी एसीसी सीमेंट को अडानी ग्रुप 10.5 बिलियन डॉलर यानी कि 81,361 करोड़ में खरीदेगा दोस्तों अडानी ग्रुप। तो दोस्तों हाल ही में अडानी ग्रुप ने अंबुजा सीमेंट्स और एसीसी को खरीदने की मंशा जारी की है। तो दोस्तों अडानी ग्रुप का यह सबसे बड़ा अधिग्रहण होगा। तो यह भारत का सबसे बड़ा एक्विजिशन और मर्जर बनने जा रहा है in the field of infrastructure and material space दोस्तों। तो दोस्तों Swiss multinational company Holcim company की अंबुजा सीमेंट्स में 63.19 परसेंट की हिस्सेदारी है और एसीसी सीमेंट्स में 54.53 परसेंट की हिस्सेदारी है, जो अब अडानी ग्रुप की हो जाएगी दोस्तों। इस सौदे में ड्यूश बैंक, बार कैप और स्टैंडर्ड चार्टर्ड फाइनेंसर मौजूद थे और ड्यूश बैंक यह अडानी ग्रुप के फाइनेंशियल एडवाइजर्स हैं। तो दोस्तों, हाल ही में अडानी ग्रुप ने अंबुजा सीमेंट्स और एसीसी को खरीदने की मंशा रखी गई है। दोस्तों, नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में पश्चिम मध्य रेलवे जोन ने बैटरी से चलने वाले ड्यूअल मोड लोकोमोटिव यानी कि रेलवे इंजन का अनावरण किया, लॉन्च किया। तो नवदूत नामक बैटरी से चलने वाले ड्यूअल मोड लोकोमोटिव को पश्चिम मध्य रेलवे जोन ने लॉन्च किया। यह इंजन ड्यूअल मोड में है, यानी कि यह बैटरी से भी चलता है और इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल कर कर भी चल सकता है। और नवदूत इंजन का ट्रायल जबलपुर, मुदवाड़ा और अन्य स्टेशनों पर ट्रेनों के शंटिंग के दौरान किया जा रहा है। और नवदूत को बेस्ट इनोवेशन अवार्ड भी दिया गया है भारतीय रेलवे बोर्ड द्वारा। और नवदूत से रेलवे रोज़ाना हज़ार लीटर डीजल बचाएगा और सभी ट्रायल्स के बाद इसका यूज़ किया जाएगा नवदूत का। और नवदूत के बारे में आपको जानकारी, रोचक जानकारी आपके साथ साझा करता हूँ। As a dual mode locomotive engine जिसका नाम नवदूत रखा गया है। तो दोस्तों यह एक ड्यूअल मोड इंजन है, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया, जो कि इलेक्ट्रिसिटी और बैटरी इन दोनों से भी चलता है। और यह इलेक्ट्रिक इंजन 30 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से 18 कोच खींच सकता है। इसमें 84 बैटरीज है और 400 टन तक का वजन खींचने में सक्षम है। और न्यू कटनी जंक्शन के इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट ने इस नवदूत को बनाया है और सभी ट्रायल्स के बाद माल, कोयला, तेल, टैंकर आदि के ले जाने के उद्देश्य से नवदूत को बनाया है दोस्तों। तो दोस्तों हाल ही में पश्चिम मध्य रेलवे जोन ने बैटरी से चलने वाले dual mode locomotive railway engine जिसका नाम नवदूत रखा गया है, इसको लॉन्च किया गया है दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में प्रधानमंत्री आर्थिक सलाहकार परिषद ने रोजगार गारंटी योजना को शुरू करने की सिफारिश की है। तो दोस्तों शहरी बेरोजगारी को कम करने के लिए प्रधानमंत्री आर्थिक सलाहकार परिषद ने रोजगार गारंटी योजना को शुरू करने की सिफारिश की है। तो शहरों में अनएम्प्लॉयमेंट यानी कि बेरोजगारी के लिए एक गारंटीड एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम को लागू करने का सुझाव दिया है, जिससे इनकम गैप को ख़त्म करने के लिए यूनिवर्सल बेसिक इनकम स्कीम यानी कि यूबीआई स्कीम को लागू करने का भी सुझाव दिया है प्रधानमंत्री आर्थिक सलाहकार परिषद ने। तो दोस्तों न्यूनतम मजदूरी बढ़ाने, और सामाजिक क्षेत्र पर गवर्नमेंट इन्वेस्टमेंट को बढ़ाने की भी सुझाव दी गई है ताकि लोग और गरीबी में ना गिरे। और दोस्तों, हाल ही में the state of inequality in India की रिपोर्ट के अनुसार ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों की बेरोजगारी को ख़त्म करने के लिए मनरेगा जैसे गारंटीड एम्प्लॉयमेंट को शुरू करने का सुझाव दिया है प्रधानमंत्री आर्थिक सलाहकार परिषद ने। तो दोस्तों, हाल ही में प्रधानमंत्री आर्थिक सलाहकार परिषद ने गारंटी योजना को शुरू करने की सिफारिश की है। दोस्तों, नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में अ प्लेस कॉल्ड होम नामक पुस्तक को प्रीति शनॉय जी ने लिखा। तो दोस्तों, best selling writer Preeti Shenoy ji ने अ प्लेस कॉल्ड होम नामक पुस्तक को लिखा है, जो कि एक नॉवेल है, जो कि एक उपन्यास है। तो दोस्तों, novel a place called home नामक पुस्तक को प्रीति शनॉय जी ने लिखा है। यह book Harper Collins publisher India द्वारा जून 2022 में प्रकाशित होगा। और इस बुक में कर्नाटक के सकलेशपुर में एक कॉफ़ी स्टेट में एक मजबूत महिला की कहानी है। तो दोस्तों, प्रीति शनॉय जी ने अब तक लगभग पंद्रह नॉवेल्स लिखी है, सारी की सारी बेस्ट सेलिंग भी रह चुकी है। तो दोस्तों, हाल ही में best selling writer Preeti Shenoy ji ने अ प्लेस कॉल्ड होम नामक पुस्तक को, उपन्यास को, नॉवेल को लिखा गया है। दोस्तों, नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में राजनाथ सिंह जी ने आईएनएस सूरत और आईएनएस उदयगिरी को लॉन्च किया गया है। तो दोस्तों, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने भारत में निर्मित, भारत में इंडिजीनियस मेड इन इंडिया युद्धपोत आईएनएस सूरत और उदयगिरी को लॉन्च किया गया है। तो दोस्तों, मुंबई के मझगांव डॉकयार्ड में राजनाथ सिंह जी ने आईएनएस सूरत और आईएनएस उदयगिरी को लॉन्च किया गया है। और दोस्तों, यह पहली बार है जब दो स्वदेशी निर्मित युद्धपोतों को मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स द्वारा एक साथ लॉन्च किया गया है दोस्तों। और दोनों युद्धपोतों को नौसेना डिज़ाइन निदेशालय द्वारा इन हाउस डिज़ाइन किया गया है। तो दोस्तों, हाल ही में राजनाथ सिंह जी ने मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड मुंबई में आईएनएस सूरत और आईएनएस उदयगिरी को लॉन्च किया गया है। और दोस्तों, इन दोनों युद्धपोतों के बारे में आपको जानकारी देता हूँ। तो पहले आईएनएस सूरत के बारे में रोचक जानकारी साझा करता हूँ आपके साथ। तो दोस्तों, यह आईएनएस सूरत प्रोजेक्ट 15 बी के तहत बनाए जाने वाला चौथा डिस्ट्रॉयर है, विध्वंसक है, जिसका नाम second largest commercial hub of western India Gujarat के सूरत के नाम पर रखा गया है और यह ब्लॉक कंस्ट्रक्शन की मदद से बनाया गया है दोस्तों आईएनएस सूरत को। अभी आईएनएस उदयगिरी के बारे में आपके साथ रोचक जानकारी साझा करता हूँ। तो इस युद्धपोत का नाम आंध्र प्रदेश के पर्वत श्रृंखला श्रृंखला के नाम पर रखा गया है, जिसका नाम है उदयगिरी। तो दोस्तों, यह प्रोजेक्ट 17 ए फ्रिजेट का तीसरा जहाज है। यह युद्धपोत में आईएनएस उदयगिरी में improve stealth features, advance weapon और सेंसर और प्लेटफॉर्म मैनेजमेंट्स भी शामिल है दोस्तों। यह नया युद्धपोत Udaygiri the Leander class A S W frigate का अपडेटेड वर्जन है।
जो कि Udaygiri the Leander class A S W frigate था, उसने तीन दशकों से ज़्यादा में अपनी आईएनएस यानी कि इंडियन नेवल सर्विसेज में अपनी सर्विसेज दी और इम्पोर्टेंट ऑपरेशंस में हिस्सा लिया था। उसी का ही यह आईएनएस उदयगिर अपडेटेड वर्जन है। तो दोस्तों, हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने भारत में निर्मित मेड इन इंडिया युद्धपोत आईएनएस सूरत और उदयगिरी को मुंबई के मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड में लॉन्च किया गया है। दोस्तों, नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में लद्दाख में National Institutes of Electronics and Information Technology Centre का उद्घाटन किया गया। तो दोस्तों, हमारे आईटी एवं इलेक्ट्रॉनिक्स मंत्री अश्विनी वैष्णव जी ने लद्दाख में National Institutes for Electronics and Information Technology Centre का उद्घाटन किया गया। और दोस्तों, इन्होंने ही अश्विनी वैष्णव जी ने ही लद्दाख में एक्सटेंशन सेंटर कारगिल और IT enabled incubation centre for handicraft और हैंडलूम सेक्टर का भी उद्घाटन किया। तो दोस्तों, हाल ही में लद्दाख में National Institute of Electronics and Information Technology Centre का उद्घाटन किया गया है। हमारे आईटी एवं इलेक्ट्रॉनिक्स मंत्री, जो कि हमारे रेल रेल मंत्री भी है, अश्विनी वैष्णव जी ने। दोस्तों, नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में आईपीएल के इतिहास में, आईपीएल हिस्ट्री में लखनऊ सुपर जायंट्स टीम ने सबसे बड़ी ओपनिंग विकेट पार्टनरशिप का रिकॉर्ड बनाया। तो लखनऊ सुपर जायंट्स के opening batsman Quinton de Kock और केएल राहुल ने आईपीएल के इतिहास में पहले विकेट के लिए सबसे बड़ी साझेदारी की है। तो आईपीएल इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है कि किसी टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 20 ओवर कंप्लीट बैटिंग की। तो कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाफ खेलते हुए इस साझेदारी में क्विंटन डिकॉक ने 70 गेंदों में 140 रन बनाए और केएल राहुल ने राहुल ने 68 रनों की पारी खेलते हुए 20 ओवर्स में 210 रन की साझेदारी करते हुए एक नया आईपीएल रिकॉर्ड बना दिया। यह आईपीएल की दूसरी बड़ी नाबाद पार्टनरशिप है और किसी भी विकेट के लिए तीसरे तीसरी सबसे बड़ी साझेदारी पार्टनरशिप है। और इससे पहले ओपनिंग पार्टनरशिप के बारे में जानकारी दे देता हूँ। तो इससे पहले जॉनी बेयरस्टो और डेविड वार्नर ने सनराइजर्स हैदराबाद के लिए 2019 में रॉयल चैलेंजर बेंगलोर के खिलाफ 185 रन्स की ओपनिंग पार्टनरशिप की थी। और दोस्तों 2017 में गौतम गंभीर और क्रिस लिन ने गुजरात लायंस के खिलाफ 183 रन्स की ओपनिंग पार्टनरशिप की थी दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में आईपीएल इतिहास में लखनऊ सुपर जायंट्स टीम ने सबसे बड़ी ओपनिंग विकेट पार्टनरशिप का रिकॉर्ड बना दिया गया है दोस्तों। तो दोस्तों, यह थे 20 मई 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर दोस्तों। आज अपन क्या पढ़े उसकी एक बार रिवीजन कर लेते हैं। तो हाल ही में 18 मई को world aid AIDS vaccine day या फिर एचआईवी वैक्सीनेशन अवेयरनेस डे के रूप में मनाया गया। हाल ही में दिल्ली के उपराज्यपाल लेफ्टिनेंट गवर्नर अनिल बैजल जी ने इस्तीफा दे दिया। हाल ही में रॉयल एनफील्ड के सीईओ के रूप में बी गोविंद राजन जी को नियुक्त किया गया।
और दोस्तों हाल ही में राजस्थान का चौथा और भारत का बावनवा टाइगर रिजर्व रामगढ़ विश्वधारी अभयारण्य को मान्यता दे दी टाइगर रिजर्व के बीच में। और हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भारत के पहले 5G test band का अनावरण किया। हाल ही में अडानी ग्रुप ने अंबुजा सीमेंट और एसीसी सीमेंट को खरीदने की मंशा की है, जो कि 10.5 बिलियन डॉलर की डील होगी। और हाल ही में पश्चिम मध्य रेलवे जोन ने बैटरी से चलने वाले ड्यूल मोड लोकोमोटिव रेलवे इंजन, जिसका नाम नवदूत रखा गया है, इसको लॉन्च किया है ट्रायल्स के लिए। हाल ही में प्रधानमंत्री आर्थिक सलाहकार परिषद ने रोजगार गारंटी योजना को शुरू करने की सिफारिश की। तो शहरी बेरोजगारी को कम करने के लिए प्रधानमंत्री आर्थिक सलाहकार परिषद ने रोजगार गारंटी योजना को शुरू करने की सिफारिश की है। और हाल ही में अ प्लेस कॉल्ड होम नामक पुस्तक को प्रीति शेनॉय जी ने लिखा है। और हाल ही में राजनाथ सिंह जी ने आईएनएस सूरत और आईएनएस उदयगिरी को लॉन्च किया गया है। दोनों युद्धपोत को एक साथ पहली बार ही लॉन्च किया है मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड ने। हाल ही में लद्दाख में national institute of electronics and information technology का टेक्नोलॉजी सेंटर का उद्घाटन किया गया। हाल ही में आईपीएल इतिहास में लखनऊ सुपर जायंट्स टीम ने सबसे बड़ी ओपनिंग विकेट पार्टनरशिप का रिकॉर्ड बना दिया गया है दोस्तों। तो दोस्तों यह थे 20 मई 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स। आशा करता हूँ आपको पसंद आए होंगे। अगर पसंद आए होंगे तो दोस्तों लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए। और दोस्तों ऐसे ही day to day current affair classes, उनकी रिवीजन क्लासेस और जनरल नॉलेज क्लासेस पाने के लिए गुरु भाई के 440 वोल्ट करंट अफेयर इस चैनल को फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और one liner current affairs PDF पाने के लिए हमारे TELEGRAM CHANNEL को फॉलो कीजिए दोस्तों। Link is in the description box below. This is Guru भाई साइनिंग ऑफ। जयशंकर महाराज दोस्तों, जय बोले।